अकाउंट क्रिएशन के बाद अगली चीज़ जिसके लिए आप सारे इस टाइम रेडी हैं वो है वेबसाइट क्रिएशन, जो एक बहुत ही सिंपल और स्ट्रेट फॉरवर्ड प्रोसेस है। तो आइए देखते हैं कि वो किस तरीके से किया जाता है। Wix डॉट कॉम के मेन लैंडिंग पेज पे अगर आप देखें तो क्रिएट न्यू साइट का बटन आपको नज़र आएगा, उस पर आप क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद वेबसाइट बिल्डर विक्स आपके सामने अब खोलेगा और यहाँ आपसे पहला सवाल ये पूछ रहा है कि आप किस तरह की वेबसाइट क्रिएट करना चाह रहे हैं। The reason of asking this question is कि इन तमाम ये जो ऑप्शंस नीचे दी हुई हैं इनके थीम्स डिफरेंट हैं जो विक्स आपके सामने अभी थोड़ी देर के बाद खोलेगा। तो अगर फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ कि मैं एक बिज़नेस वेबसाइट बनाना चाह रहा हूँ तो I will click on the business option और उस पर क्लिक करने के बाद अगला सवाल जो विक्स मुझसे पूछ रहा है जो बड़ा ही इंटरेस्टिंग है कि क्या मैं जो उनका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंजन है उसको यूज़ करके ऑटोमेटिकली विक्स को चाहता हूँ कि विक्स मेरे लिए वेबसाइट क्रिएट करे, या मैं विक्स की जो डिफरेंट टेम्पलेट्स हैं उनमें से एक टेम्पलेट चूज़ करके विक्स एडिटर के थ्रू अपनी वेबसाइट को बनाना चाहता हूँ। ये उसकी दूसरी ऑप्शन है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग के आने के बाद काफ़ी वेबसाइट्स अपने प्लेटफॉर्म में इस पर्टिकुलर नॉलेज को इंटीग्रेट कर रही हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप यहाँ ये ए डी आई की ऑप्शन देखें तो होता ये कि जब आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो विक्स आपसे डिफरेंट सवाल पूछेगा और सवाल पूछने के बाद ये इस्टेब्लिश करेगा कि आपको किस तरह की वेबसाइट चाहिए और ऑटोमेटिकली एक टेम्पलेट आपके सामने वो मशीन जनरेटेड फॉर्म के अंदर बना के दे देगा, जिसको आप ऑफकोर्स चेंज तो कर सकते हैं, लेकिन विक्स ये समझता है कि आपसे सवाल पूछने के बाद उन जवाब की बेस पे जो वो टेम्पलेट बना के दे रहा है that suits the need which you have in your mind. लेकिन आप अगर मेरी तरह हैं और आप चाहते हैं कि नहीं, आपने थीम को खुद देखना है और उनमें से कुछ थीम्स को सिलेक्ट करने के बाद उसको एडिट करना है, तो then you select the second option which is generic option कि आप टेम्पलेट्स के थ्रू डिसाइड करें कि कौन सी वेबसाइट है जो आप बनाना चाहते हैं। तो यहाँ मैं चूज़ ए टेम्पलेट के ऑप्शन पे क्लिक करूँगा और क्लिक करने के बाद अब विक्स मेरे सामने बिजनेस रिलेटेड सारे टेम्पलेट्स जो हैं वो खोल के it will appear in front of me. अब अगर आप यहाँ नोट करें तो ये तमाम टेम्पलेट्स हैं तो फॉर फ्री ऑफ कॉस्ट, लेकिन इन टेम्पलेट्स की जो क्वालिटी है और जो डिज़ाइंस हैं वो ऐसे हैं कि आप उनको straight from the scratch you can use it and you can start planning your website as well as launching your website in the shortest time possible. अब मेरे सामने डिफरेंट ऑप्शंस नज़र आ रही हैं मुझे टेम्पलेट्स की। तो फॉर एग्जांपल अगर मैं किसी क्लीनिंग सर्विस के लिए वेबसाइट बनाना चाह रहा हूँ तो I will click on this particular template. इसको यूज़ करने से पहले if I want to view this particular template I will click on this view button.
और मेरे सामने जो विक्स है वो इस वेबसाइट को एज ए व्यूइंग फॉर्म के अंदर अपीयर कर देगा कि ये टेम्पलेट है जो आपने सेलेक्ट किया है। अब अगर आप नोट करें कि this is a free template which is ready to be used, ready to be edited, और this is in the form of एक कंप्यूटर और या लैपटॉप स्क्रीन पे जैसे अपीयर होगा, लेकिन लेफ्ट साइड टॉप पे अगर आप देखें तो मोबाइल ऑप्टिमाइजेशन ऑटोमेटिकली इसमें इंक्लूडेड है। जब मैं मोबाइल के उस पर आइकन पे क्लिक करूँगा तो ये मेरे सामने मोबाइल की जो वेबसाइट होगी वो अपीयर कर रहा है, which is also beautifully design. So I will go back on this desktop page, और अगर मैं इस पर्टिकुलर टेम्पलेट को यूज़ करना चाहता हूँ तो then I will click on this edit this site button, और एडिट दिस साइट बटन पे क्लिक करने के बाद वेबसाइट बिल्डर खुल जाएगा और उसके through I can change and I can play around with my template and I can use it as per my need. जो मेरी नीड है, अगर मैं पिक्चर को डिफरेंट यूज़ करना चाह रहा हूँ, आई कैन डू दैट. वो तमाम चीज़ें मैं यूज़ कर सकता हूँ और उसको चेंज कर सकता हूँ। यहाँ एक चीज़ आपने जहन में रखनी है, जो वेबसाइट बिल्डर आपको विक्स प्रोवाइड कर रहा है that is heavily graphic intensive platform. तो हो सकता है कि अगर आपका सिस्टम जो है वो स्लो है या पुराना है तो शायद विक्स डॉट कॉम उतनी परफॉर्मेंस पे परफॉर्म ना कर सके। इस वजह से अगर आपके पास लैपटॉप नया है तो विक्स विल परफॉर्म फाइन। तमाम और एप्लीकेशंस को फ़िलहाल बंद कर दें ताकि इस पर्टिकुलर वेबसाइट बिल्डर को आप यूज़ कर सकें और विदाउट एनी लैग आप अपनी वेबसाइट को रीडिज़ाइन कर सकें। अब दो क्लिक्स के ऊपर आपने अपनी वेबसाइट को डिसाइड कर लिया कि आपने कौन सा डिज़ाइन यूज़ करना है और अब उस डिज़ाइन के आप बिल्डर में पहुंच गए हैं जहां आपने उसको एडिट करना है, अपने इमेजेस को, अपने टेक्स्ट को उसको चेंज करना है। इसके अलावा तमाम जो और टेम्पलेट्स हैं उसको अपने तौर के ऊपर सर्च कीजिए, डिफरेंट ऑप्शंस को देखिए। आप अगर ब्लॉग बनाना चाहते हैं तो ब्लॉग के बटन पर क्लिक करें और देखें आपके पास कौन कौन से टेम्पलेट्स हैं और डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स को आप एट ए टाइम लॉन्च करें। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप एक ब्लॉग के टेम्पलेट को देख लें, आप एक बिज़नेस के टेम्पलेट को देख लें और आप एक ऑनलाइन स्टोर के टेम्पलेट को यूज़ करें और यूज़ करके ओपन करें और देखें कि इसमें क्या-क्या ऑप्शंस हैं जो वेबसाइट बिल्डर आपको प्रोवाइड कर रहा है।